मंगलवार को आजेच चोटाला की फरलो जो है खतम हो रही है और इससे पहले तिहार जाने से पहले आजेच सिंग ने खीचा पार्टी का खाका सांसत दुशंत के हवाले होगी कमान और नाम होगा नई पार्टी का जन्नायक जनता दल 9 दिसंबर को गठित होगी नई पार्टी आज शाम वापिस लोटेंगे तिहार जेल पूरो सांसत डुक्टर अजेच सिंग चोटाला की 14 दिन की फरलो समाप्त हो गई है मंगलवार की शाम वे वापिस तिहार जेल लोटेंगे जेल जाने से पहले अजेच ने अपनी नई पार्टी के गठन का खाका लगबग तयार कर लिया है सोमवार को उनका पूरा दिन बैठकों में गुजरा और मंगलवार को भी दोपैर तक उनकी पार्टी के वरिष्ट नेताओं तक बैठके चलेंगी सिरसा में उन्होंने घोशणा की है कि 9 दिसंबर को नई पार्टी का गठन पूरा कर लिया जाएगा जेल जाने से पहले वे पार्टी के गठन की तमाम प्रक्रिया पूरी करके जाना चाहते हैं अजय के जेल जाने के बाद पार्टी रिजिस्ट्रेशन सहीत इस से जुड़े तमाम काम दुशंत और उनकी टीम कराएगी सूत्रों का कहना है कि अजय ने जन नायक सेवा दल को और अधिक सक्रिय करने को कहा है ऐसे में बहुत संभव है कि आने वाले दिनों में सेवा दल सभी दस लोक सभा और 22 जिलों के परभारियों के साथ 90 हलका परभारियों की सूची भी जारी करे यही नही नई पार्टी में शामिल होने वाले चेहरे पर भी मोटे तोर पर सहमती बन चुकी है माना जा रहे कि दुशन चोटला के लिए बनाई जा रही नई राजनेतिक पार्टी का रूप रंग पूरी तरह से इंडिन नेशनल लोक दल से अलग होगा पार्टी में पूर्वा उपरधान मंतरी स्वरगे चोधरी देविलाल के नाम और काम की जलक नजराएगी लेकिन इनलो से एक कदम अलग इसका सवरूप होगा अजय ने जन्माएक सेवादल और कोर ग्रूप के सदस्यों के साथ बैठक करके यह भी सपष्ट कर दिया है कि यह पार्टी कि अवल गाओं की ही नहीं बलकी शहरों की भी होगी गोर्तलम है कि इनलों को जाटों और गाओं की ही पार्टी माना जाता है अजय इस छवी को तोड़ने में जुटे हैं जाटों के साथ साथ दलितों एवं पिछडा वर्क के लोगों को साधने का काम दुशंत करेंगे सामाने श्रेणी की जातिया अब्राहमन, वैश्य पंजाबी वर्राजपूतों को भी अपने साथ जोड़ कर चलने की कौईद दुशंत ने छेडी है यह भी तै किया गया है कि संगठन और आगामी चुनाओं में टिकट बटवारे में जातियों की आबादी के अनुसार नेताओं को तवज्जों दी जाएगी हरियाना में जाट और गैर जाट की राजनिती को लेकर काफी दिनों से चर्चा हो रही है भाजपा के बारे में धारना है कि वह गैर जाट की राजनिती करती है वही कांगरेस पूरी तरह से गुटबाजी में बटे होई है ऐसे में दुशंत की कोशिश रहेगी कि जाटों के साथ साथ गैर जाटों भी पूरा मान सम्मान दिया जाए कुल मिलाकर दुशंत आने वाले दिनों में सोशल इंजीनिरिंग के फार्मूले पर काम करते नजर आएंगे जीन में हुई कार्य कारणी की बैठक में आजे चोटाला सही तो उनसे जुड़े अधिकान नेता जननायक जनता दल नाम की पार्टी बनाने पर मुहर लगा चुके हैं बताते हैं कि इसी बैठक में पार्टी के जंडे को भी अंतिम रूप दिया जा चुका है जननायक जनता दल के जंडे में हरा रंग भी शामिल करने का फैसला लिया गया है चुनाव चिन बारे अभी बातचीत का दोर जारी है यही नहीं जीन उप चुनाव भी लड़ने का मन बनाया जा चुका है लेकिन देखिए जो सबसे बड़ी बात है पहले आजे सिंग चुटाला ने कहा था कि वो नई पार्टी नहीं बनाएंगे देखो राजनितिक विचारदारा अलग चीज है परिवार तो परिवार है परिवार में दरार है तो वो अंदर होगी बार तो कहीं कोई ना है ना मुझे कहीं दिखाई दे रही है राजनितिक विचारदारा तो बदलती है आदमी की हरे एक की अपनी अपनी है आपकी अलग सोच है मेरी अलग सोच है दूसरों की अलग सोच है अरे भई पार्टी हमारी है नहीं क्यों बढाएंगे तो नियां नैशनल लोकदल जो है वह इन लोगों की पार्टी है डुन इलें इरहने ša 다 फिकर इन लोगों के साथ कदम से कदम मिला जायान उन्हार वह हमारी पार्टी है वह किसी की बाप वती ठोड़ी तोडी कहीं ना कहीं इनलों पर ही वो दावा करेंगे लेकिन एकदम से जब ये सोशल इंजीनियरिंग की बाते होने लगी जो है अजय चोटाला ने 17 दिसंबर को जीन में कारे करताओं की मीटिंग कर ये फैसला वहीं तै कर लिया था कि हम नई पार्टी बनाएंगे और वो तिहाड जेल जाने से पहले इस पार्टी का लगबग नाम भी फाइनल कर चुके हैं और इसका जल्द ही रिजिस्ट्रेशन भी करवा लिया जाएगा जन नायक जनता दल के नाम से ही नई पार्टी का गठन होगा के नायन मीडिया अब आपके लिए लेके आया है लेटास टेकनलोजी वीद फूली वारलेस सिस्टम जिसके द्वारा आप अपने किसी भी प्रोग्राम को लाइग कर सकते हैं जैसे की राजनीतिक रैली, जलसा, जागरन और स्पोर्ट्स इवेंट